Hello friends and my student, human anatomy and physiology second BP two zero one T के इस वीडियो में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस और उसके आंसर्स के बारे में बात करेंगे। इसमें हम लोगों ने ऐसे क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में दो नंबर में अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ में पूछे जाते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर मेहताब सिंह। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे human anatomy and physiology second के इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन और उसके आंसर्स को देखें तो यहाँ पे हम लोगों ने 25 ऐसे क्वेश्चंस को इंक्लूड किया है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो है हमारा what is the action potential. तो एक्शन पोटेंशियल क्या होता है उसको आपको शॉर्ट में यहाँ पे लिखना है। तो अगर हम लोग एक्शन पोटेंशियल को देखें तो जो हमारा एक्शन पोटेंशियल है इसको हम लोग नर्व इम्पल्स के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। ये एक ऐसा हमारा इलेक्ट्रिकल सिग्नल है जो कि हमारे जो Neurons हैं उनकी जो सरफेस मेम्ब्रेन है उसके अलोंग हमें प्रोपोगेट होते हुए देखने को मिलता है। और जब एक्शन पोटेंशियल का मूवमेंट होता है तो जो हमारे Neurons हैं उनके थ्रू हमें इंफॉर्मेशन ट्रैवल होते हुए देखने को मिलती है। तो अगर हम लोग एक्शन पोटेंशियल किस तरीके से जनरेट होता है और ट्रैवल होता है उसके बारे में बात करते हैं तो जो हमारे Neurons होते हैं उनकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उस पर हमें कुछ स्पेशल आयन चैनल्स देखने को मिलते हैं। और ये जो आयन के चैनल्स होते हैं उनके थ्रू जब आयंस का मूवमेंट होता है, न्यूरॉन का जो इंटरस्टिशियल फ्लूइड है, बाहर का फ्लूइड है, और न्यूरॉन का जो अंदर का फ्लूइड है उसके बीच में जब इन आयंस का मूवमेंट होता है, लाइक सोडियम और पोटेशियम आयंस का मूवमेंट होता है, तब हमें एक्शन पोटेंशियल या नर्व इम्पल्स जनरेट होते हुए और ट्रेवल होते हुए देखने को मिलती है। और जब ये आयंस का मूवमेंट होता है तो फिर हमें जो हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है न्यूरॉन की उसके अक्रॉस हमें वोल्टेज में चेंज या पोटेंशियल में चेंज होते हुए देखने को मिलता है। और ये जो हमारा पोटेंशियल में चेंज है इसी को हम लोग एक्शन पोटेंशियल के नाम से इंडिकेट करते हैं। अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। What are the name of the lobes of cerebral hemisphere. तो जो हमारा सेरेब्रल हेमिस्फेयर है उसके हमारे जो चार लोब हैं उनके नाम आपको सिंपली यहाँ पे लिखने हैं। तो अगर हम लोग यहाँ देखें तो जो हमारा सेरेब्रम है उसमें हमें बेसिकली दो सेरेब्रल हेमिस्फेयर्स देखने को मिलते हैं। और इसकी जो आउटर लेयर होती है, बाहर की लेयर है, उसको हम लोग कॉर्टेक्स के नाम से इंडिकेट करते हैं या ये ग्रे मैटर कहलाता है। और इसकी जो अंदर की लेयर है उसको हम लोग वाइट मैटर के नाम से इंडिकेट करते हैं। और हर एक हमारा जो सेरेब्रल हेमिस्फेयर है उसमें हमें चार लोब्स देखने को मिलते हैं। पहला लोब हमारा फ्रंटल लोब कहलाता है, दूसरा हमारा पैराइटल लोब कहलाता है, तीसरा टेम्पोरल लोब कहलाता है और चौथा ऑसिपिटल लोब कहलाता है। तो अगर हम लोग सिंपली डायग्राम में बात करते हैं तो ये जो हमारा ब्रेन है वो यहाँ पे है। ये इस प्लेस पे एक हमारा जो डीप जो फिशर होता है जिसको हम लोग लॉन्जिट्यूडनल जो फिशर है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं, ये हमारे ब्रेन को दो हेमिस्फेयर्स में डिवाइड करता है। जो हमारा पहला हेमिस्फेयर है वो यहाँ पे लेफ्ट हेमिस्फेयर है, दूसरा हमारा राइट हेमिस्फेयर यहाँ पे सिंपली होता है। और अगर हम लोग इसके लोब्स को देखें तो बेसिकली जो ब्रेन है उसका जो आगे का पोर्शन है ये पोर्शन है इसको हम लोग फ्रंटल लोब बोलते हैं। इसका जो साइड के पोर्शन है उसको हम लोग टेम्पोरल लोब बोलते हैं। इसका जो हमारा ऊपर का ये पोर्शन है इसको हम लोग पराइटल लोब बोलते हैं और ये पीछे का जो पोर्शन है इसको हम लोग ऑसिपिटल लोब के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो ये हमारा जो सेरिब्रल हेमिस्फेयर है उसके हमारे चार लोब्स होते हैं। अगला क्वेश्चन जो है ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, what is the role of the mouth in digestive system. तो जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें माउथ के क्या रोल है, क्या काम है। तो अगर हम लोग माउथ को देखें तो ये हमारा जो ओरल कैविटी है वो कहलाता है और ये हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक का जो फर्स्ट पार्ट है वो यहाँ पे है। अगर इसके फंक्शन को देखें तो इसका जो सबसे पहला फंक्शन है कि जो हमारी ओरल कैविटी है या माउथ है वो हमें यहाँ पे मॉस्टिकेशन को परफॉर्म करते हुए देखने को मिलता है। खाने को जो हमारी कुचलने की प्रोसेस है उसको हम लोग मॉस्टिकेशन बोलते हैं और जब हम लोग प्रॉपरली मॉस्टिकेशन को करते हैं तो फिर हमारा जो सॉलोइंग है, फूड की जो सॉलोइंग है उसको निगलने की प्रोसेस है वो हमें फैसिलिटेट होते हुए देखने को मिलती है, वो हमें आसान होते हुए देखने को मिलती है। उसके बाद में यहाँ पे जो हमारी हार्ड यहाँ पे वो च्यूइंग जो सरफेस है, टीथ है हमारे माउथ के अंदर, वो बेसिकली जो फूड है उसको स्मॉल पीसेज में उसका ब्रेकडाउन करने में भी हम लोग इसको यूज़ करते हैं। जो भी हमारा फूड है उसको हम लोग स्मॉल स्मॉल पीसेज में तोड़ने के लिए अपने टीथ को यहाँ पे यूज़ करते हैं। और जब फूड स्मॉल जो पीसेज है उसमें टूटता है तो उसको उसके डाइजेशन की प्रोसेस हमें इम्प्रूव होते हुए देखने को प्राप्त होती है। उसके बाद में जो यहाँ पे अगला जो फंक्शन है कि जो हमारे टीथ है और जो टंग है जो कि माउथ का पार्ट है वो बेसिकली हमारा फूड और जो सलाइवा है उसको आपस में मिक्सअप करते हुए भी हमें देखने को मिलते हैं। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे सलाइवा है उसमें हमें अमाइलेज एंजाइम यहाँ देखने को मिलता है और जो अमाइलेज एंजाइम है ये बेसिकली फूड के अंदर जो स्टार्च है उसको शुगर में हमें कन्वर्ट करते हुए देखने को प्राप्त होता है। और इसका जो अंतिम यहाँ पे है फंक्शन कि जब हम लोग फूड का जो मॉस्टिकेशन है वो करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे है सलाइवा वो हमारे फूड को हमें लुब्रिकेट करते हुए देखने को मिलता है, उसको वहाँ गीला करते हुए देखने को मिलता है। और फिर उसका एक जो फूड है वो हमें बोलस में एक जो हमारा गोला है उसके रूप में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिलता है, जिससे कि उसकी जो सॉलोइंग की प्रोसेस है वो हमें आसान होते हुए देखने को प्राप्त होती है। तो हम लोग सिंपली यहाँ पे इस प्लेस पे कह सकते हैं कि जो हमारा माउथ है उसका जो पहला फंक्शन है वो है जो मॉस्टिकेशन की प्रोसेस है वो हमें माउथ के थ्रू परफॉर्म होते हुए देखने को मिलती है। फूड का जो ब्रेकडाउन है वो भी हमारे माउथ के अंदर ही हमें होते हुए देखने को मिलता है। सलाइवा और फूड का जो मिक्सअप है वो हमें माउथ के अंदर ही होते हुए देखने को मिलता है। स्टार्च का जो शुगर में कन्वर्जन है वो भी हमें जो माउथ है वहाँ पे ही होते हुए देखने को मिलता है और फूड हमारा जो बोलस है उसके फॉर्म में कन्वर्ट होते हुए हमें माउथ में ही देखने को मिलता है। अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा differentiate between the vital capacity and total lung capacity. तो वाइटल कैपेसिटी क्या होता है और टोटल लंग कैपेसिटी क्या होता है उसको आपको यहाँ पे प्रॉपरली एक्सप्लेन करना है। तो अगर हम लोग वाइटल कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं तो जब हम लोग यहाँ पे फोर्स के साथ में जो मैक्सिमम इनहेलेशन है वो करते हैं, उसके बाद में जब हम लोग फोर्स के साथ में एक्सहेलेशन की प्रोसेस करते हैं, सांस को फोर्स के साथ में बाहर निकालते हैं, तो कितना मैक्सिमम वॉल्यूम ऑफ गैस हमारे लंग से एक्सचेंज हो रही है, बाहर निकल रही है, वही हमारा बेसिकली वाइटल कैपेसिटी कहलाता है। तो जब हम लोग एक बार फोर्स के साथ में इनहेलेशन करते हैं, सांस को अंदर लेते हैं, और जब हम लोग फोर्स के साथ में सांस को बाहर निकालते हैं तो कितना टोटल वॉल्यूम गैस बाहर निकल रही है, वही हमारा यहाँ पे जो वाइटल कैपेसिटी है वो कहलाता है। इसके फार्मूले को देखें तो जो हमारा वाइटल कैपेसिटी है is equal to I R V plus V T plus E R V. यहाँ पे जो हमारा I R V है वो है हमारा, ये है हमारा कहलाता है इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कहलाता है। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे वी टी है वो टाइडल वॉल्यूम कहलाता है और ई आर वी हमारा एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम यहाँ पे कहलाता है। और अगर हम लोग इसकी नॉर्मल वैल्यूज़ को देखें तो जो मेल्स हैं उसके अंदर ये हमें चार हज़ार आठ सौ एम एल के आसपास देखने को मिलता है और जो फीमेल्स हैं उनमें ये हमें तीन हज़ार एक सौ एम एल के आसपास देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग टोटल लंग कैपेसिटी के बारे में बात करते हैं तो जो हमारा यहाँ पे एक तरह से वो लंग है उसमें जब हम लोग मैक्सिमम इनहेलेशन करते हैं, मतलब हम लोग फोर्स के साथ में जितना एयर को इनहेल कर सकते हैं, अंदर ले सकते हैं, उसको जब करते हैं तो हमारे लंग्स के अंदर कितना टोटल वॉल्यूम ऑफ गैस वहाँ पे है, वो बेसिकली हमारा टोटल लंग कैपेसिटी यहाँ पे कहलाता है। तो अगर हम लोग इसका जो हमारा फार्मूला है उसको देखें तो जब हम लोग जो वाइटल कैपेसिटी है उसके साथ में जब हमारा जो यहाँ पे होता है रिजर्व वॉल्यूम उसको जोड़ देते हैं, सम कर देते हैं, तो वही हमारा टोटल लंग कैपेसिटी इस प्लेस पे यहाँ पे कहलाता है। तो अगर हम लोग इसके फार्मूले को देखें तो जो टोटल लंग कैपेसिटी है जिसको हम लोग टीएलसी से भी इंडिकेट करते हैं इज इक्वल टू ये हमारा जो होता है वाइटल जो कैपेसिटी है प्लस जो हमारा रिजर्व वॉल्यूम यहाँ पे है। तो जो वाइटल कैपेसिटी है वो क्या है, ये है I R V plus V T plus E R V और यहाँ पे ये जो हमारा है वो है हमारा रिजर्व वॉल्यूम। तो ये मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करने के लिए वो लिखा है, इसको आप लोग यहाँ से हटा दीजिएगा क्योंकि अगर इसको भी आप जो क्वेश्चन है उसमें इंक्लूड कर देंगे तो क्या होगा कि यहाँ पे जो ऑटोमेटिकली मल्टीप्लाई का साइन यहाँ पे आ जाएगा और आपका जो इसकी वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा आ जाएगी। बस ये मैंने एक्सप्लेन करने के लिए लिया है। वाइटल कैपेसिटी और रिजर्व वॉल्यूम को जब हम लोग जोड़ देते हैं तो वो हमारे जो लंग्स है उसकी टोटल कैपेसिटी कहलाता है। और अगर हम लोग इसकी नॉर्मल वैल्यू को देखें तो जो मेल्स हैं उनके अंदर ये हमें सिक्स लीटर के आसपास, छः हज़ार एम एल के आसपास देखने को मिलता है और जो फीमेल्स हैं उनके अंदर ये हमें फोर पॉइंट टू लीटर के आसपास देखने को प्राप्त होता है। अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Define glomerular filtration rate GFR। तो जीएफआर क्या होता है उसको आपको सिंपली यहाँ पे डिफाइन करना है। तो अगर हम लोग ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को देखें तो बेसिकली जो हमारी दोनों किडनीज होती हैं उनके अंदर जो टोटल नेफ्रॉन है वो हर एक मिनट में कितना ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट को फॉर्म करते हैं, वही बेसिकली हमारा यहाँ पे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कहलाता है। या हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि हमारे जो दोनों किडनी हैं उनके अंदर जो नेफ्रॉन है वो एक मिनट में कितना वॉल्यूम ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट को बनाते हैं, वही हमारा यहाँ पे ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कहलाता है। और अगर हम लोग इसकी नॉर्मल वैल्यू को देखें तो जो हेल्दी इंडिविजुअल है उनके अंदर इसकी जो नॉर्मल वैल्यू है वो 125 एम एल पर मिनट के आसपास हमें देखने को मिलती है। तो इसकी डेफिनेशन को अच्छे से याद कर लीजिएगा, एग्जाम में अक्सर आता है। उसके बाद में अगले क्वेश्चन को अगर देखें तो ये है हमारा डिफाइन अस्थमा एंड न्यूमोनिया। तो यहाँ पे हमें अस्थमा और जो हमारा न्यूमोनिया है उसको डिफाइन करना है। तो अगर हम लोग अस्थमा के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली जो हमारे एयरवेज हैं, लंग्स का जो एयरवेज है उसमें जब इन्फ्लामेशन होता है और वो हमें पतले होते हुए, नैरो होते हुए देखने को मिलते हैं, तो ये बेसिकली हमारा अस्थमा की कंडीशन कहलाती है। और ये जो अस्थमा है इसमें हमारे जो ब्रोंकियोल्स हैं वो हमें अफेक्ट होते हुए देखने को प्राप्त होते हैं। और इस प्लेस पे अगर हम लोग वो देखें तो ये जो ब्रोंकियोल्स हैं वो जब अफेक्ट होते हैं तो फिर हमारा यहाँ पे जो, जो हमारा एयरवे है लंग्स का वो हमें नैरो होते हुए देखने को मिलता है। और अगर हम लोग जो न्यूमोनिया है उसके बारे में बात करते हैं तो इसमें ये हमारा एक प्रकार का जो इन्फेक्शन है वो है जो कि हमारे एक लंग में हो सकता है या दोनों लंग्स में हमें होते हुए देखने को मिलता है। और इसमें हमारा इस प्लेस पे जो, जो हमारे यहाँ पे ब्रोंकियोल्स हैं उसके साथ साथ में जो उसके अंदर सैक्स होते हैं उनमें भी हमें इन्फ्लेमेशन होते हुए देखने को मिलता है। ये हमारे किसी बैक्टीरिया के कारण हो सकता है, वायरस के, फंगस के कारण हमें अपने पेशेंट के अंदर न्यूमोनिया डेवलप होते हुए देखने को प्राप्त हो सकता है। उसके बाद में अगर हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, ये है हमारा enlist the function of hormone. ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हार्मोन के क्या फंक्शन होते हैं उनको आपको शॉर्ट में यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। तो अगर हम लोग हार्मोन के फंक्शन को देखें तो ये हमारा जो फूड की मेटाबॉलिज्म है उसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हमारी जो ग्रोथ और डेवलपमेंट है उसमें भी हार्मोन्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। हमारा जो बॉडी फ्लूइड है उसकी होम्योस्टेसिस को भी रेगुलेट करने में हमारे हार्मोन्स काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको एक नॉर्मल रेंज में मेंटेन करने में भी हार्मोन्स काफ़ी यहाँ पे हमें अच्छा रोल प्ले करते हुए देखने को मिलते हैं। ये हमारा जो मूड है या जो हमारा यहाँ पे हो तो कॉग्निटिव फंक्शंस होते हैं उनको भी हमें रेगुलेट करते हुए हार्मोन्स देखने को मिलते हैं। और ये जो हमारा होता है वो सेक्सुअल जो हमारा डेवलपमेंट है या जो रिप्रोडक्शन है उसको भी इनिशिएट करते हुए और उसको प्रॉपर मेंटेन करते हुए हमें हार्मोन्स देखने को मिलते हैं। तो ये हमारे हार्मोन्स के कुछ जो फंक्शन है वो यहाँ पे हैं, इनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे आते हैं। जो अगला क्वेश्चन है वो है हमारा briefly explain the Cushing syndrome. तो यहाँ पे कुशिंग सिंड्रोम क्या होता है उसको आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन करना है। तो अगर हम लोग कुशिंग सिंड्रोम को देखें तो ये एक हमारा ऐसा डिसऑर्डर है जिसमें जो हमारी बॉडी है उसके अंदर एक हार्मोन जो कि कार्टिसोल कहलाता है वो हमें लंबे टाइम तक और ज़्यादा मात्रा में जब प्रोड्यूस होते हुए देखने को मिलता है तो वो हमारी जो डिसऑर्डर है उसको हम लोग कुशिंग सिंड्रोम के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो जो कार्टिसोल है ये बेसिकली एक हमारा स्ट्रेस का हार्मोन यहाँ पे होता है और ये हमारा जो बॉडी है वो स्ट्रेस को किस तरीके से रिस्पॉन्ड करती है उसमें ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और जब ये हमारे बॉडी में ज़्यादा बनने लगता है तो वही हमारा डिसऑर्डर कुशिंग सिंड्रोम के नाम से उसको इंडिकेट करते हैं। अगर इसके जो साइंस हैं, सिम्टम्स हैं उसके बारे में बात करते हैं तो बेसिकली जो पेशेंट है उसके अंदर वेट गेन होते हुए हमें देखने को मिलता है। उसका जो यहाँ पे होते हैं जो फैटी टिश्यूज़ होते हैं उनके वो हमें उसके अंदर डिपॉजिट होते हुए देखने को मिलते हैं। उसका जो आर्म है और जो लेग है वो हमें पतला होते हुए देखने को मिलता है। फेस उसका राउंडेड होते हुए हमें देखने को मिलता है। फेस उसका जो गोलाकार टाइप का यहाँ पे हो जाता है। उसके अंदर जो जो फैट है वो इंक्रीज होता है। स्पेसिफिकली उसके जो चीक्स हैं, गाल हैं, उनका जो बेस है वहाँ पे हमें फैट इंक्रीज होते हुए देखने को मिलता है। और अगर इसके जो कॉम्प्लिकेशन है उसके बारे में बात करते हैं तो अगर हमारे पेशेंट के कुशिंग सिंड्रोम हो जाता है तो उसके अंदर हार्ट अटैक के चांसेस हमें इंक्रीज होते हुए देखने को मिलते हैं। जो स्टॉक्स है वो उसके अंदर हो सकता है, ब्लड के क्लॉट उसके अंदर हमें जो लंग्स हैं उनके अंदर जो उसके लेग्स और जो हमारा लंग्स हैं वहाँ पे हमें ब्लड के क्लॉट उसके अंदर बनते हुए देखने को प्राप्त हो सकते हैं। तो ये जो हमारा वो डिसऑर्डर है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग अच्छे से देख लीजिएगा। उसके बाद में अगर हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं, where does the fertilization take place in female. तो जो हमारी फीमेल्स हैं उनके अंदर फर्टिलाइजेशन बेसिकली कहाँ पे होता है उसके बारे में आपको यहाँ पे शॉर्ट में लिखना है। तो अगर हम लोग सिंपली देखें तो जो फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है वो हमें जो फैलोपियन ट्यूब है उसके अंदर होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और ये जो फैलोपियन ट्यूब है ये बेसिकली ओवरी और जो यूटेरस है उसको लिंक करते हुए हमें देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो हमारा फर्टिलाइज एग होता है अगर वो सक्सेसफुली जो हमारा होता है फैलोपियन ट्यूब उसको वहाँ पे वो ट्रेवल करके क्रॉस कर जाता है तो उस कंडीशन में फिर वो जाके फीमेल्स का जो यूटेरस है वहाँ पे इम्प्लांट हो जाता है और एम्ब्रियो की ग्रोथ हमें स्टार्ट होते हुए देखने को मिलती है। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि फीमेल्स के अंदर जो फैलोपियन ट्यूब है उसके अंदर हमें फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होते हुए देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे है डिफाइन द टर्म सेरिब्रम। तो यहाँ पे जो सेरिब्रम है उसको हमें शॉर्ट में डिफाइन करना है। तो अगर हम लोग सिंपली देखें तो जो हमारा ब्रेन का जो सबसे लार्जेस्ट पार्ट है वो बेसिकली सेरिब्रम कहलाता है और ये हमें यहाँ पे दो हेमिस्फेयर या हाल्फ्स में डिवाइड होते हुए देखने को मिलता है। और हर एक जो इसका हमारा हेमिस्फेयर है उसको हम लोग सेरिब्रल हेमिस्फेयर के नाम से इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग इसकी एक्टिविटी को देखें तो ये हमारे जो होती मसल के फंक्शन उसको भी हमें कंट्रोल करते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। जो हमारा स्पीच है, थॉट है, इमोशंस है, रीडिंग है, राइटिंग है और हमारी जो लर्निंग की एबिलिटी है, इन सबको हमें ये कंट्रोल करते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में अगर हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं वो है हमारा what do you mean by the gametogenesis. तो यहाँ पे हमें जो गैमेटोजेनेसिस है उसके बारे में सिंपली इस प्लेस पे जो है लिखना है। तो अगर हम लोग जो हमारे गैमेट हैं उनके बारे में बात करते हैं तो बेसिकली जो मेल्स हैं उनके अंदर का जो गैमेट है वो स्पर्म सेल कहलाता है और जो फीमेल्स हैं उनके अंदर का जो हमारा गैमेट है वो हमारा जो सेकेंडरी ओओसाइट्स होती हैं वो कहलाती हैं और उनको बनने की जो प्रोसेस है उसी को हम लोग सिंपली यहाँ पे गैमेटोजेनेसिस के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो अगर हम लोग सिंपली कहें तो जो हमारा हैप्लॉइड जो गैमेट्स होते हैं वो बेसिकली हमें जहाँ पे डेवलप जो उनके डेवलपमेंट की जो हमारी प्रोसेस है उसी को हम लोग यहाँ पे गैमेटोजेनेसिस के नाम से इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग मेल में देखें तो ये हमें टेस्टिस में होते हुए देखने को मिलता है और फीमेल्स में जो गैमेटोजेनेसिस है वो हमें उनके ओवरी में होते हुए देखने को प्राप्त होती है। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारे मेल्स हैं उनके अंदर का जो हमारा वो गैमेट है वो हमारा जो होता है स्पर्मेटोजोआ होता है या इस स्पर्म जो सेल्स है वो होती है और उसके प्रोडक्शन की प्रोसेस को हम लोग स्पर्मेटोजेनेसिस के नाम से इंडिकेट करते हैं। और जो फीमेल का हमारा जो यहाँ पे है एक तो वो गैमेट है, वो बेसिकली जो वहाँ एग है या ओवा है वो कहलाता है और इसके बनने की प्रोसेस को हम लोग ओओजेनेसिस के नाम से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। उसके बाद जो यहाँ पे हमारा अगला क्वेश्चन है वो है what is the role of the H C L in digestive system. तो जो हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड है उसका हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या रोल होता है उसके बारे में शॉर्ट में आपको यहाँ पे लिखना है। तो अगर हम लोग सिंपली देखें तो जो हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है वो बेसिकली हमारा जो गैस्ट्रिक जूस है उसके अंदर फूड का जो ब्रेकडाउन है वो हमें इसके थ्रू होते हुए देखने को मिलता है। और जो हमारे यहाँ पे डाइजेस्टिव एंजाइम्स होते हैं वो हमें फूड के अंदर के प्रोटीन को स्प्लिट करते हुए देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे ये जो हमारा एक तरह से एसिडिक जो गैस्ट्रिक जूस है एच सी एल है, वो हमें अगर फूड में कोई बैक्टीरिया वगैरह आ जाता है तो उसको भी किल करते हुए हमें देखने को मिलता है। और अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो जो हमारा स्टमक की आउटर लेयर होती है, वॉल होती है, उसके थ्रू जब म्यूकस का सिक्रीशन होता है तो वो हमें इस एसिड से जो स्टमक की वॉल है उसको प्रोटेक्ट करते हुए देखने को मिलता है। तो हम लोग आसान तरीके से यहाँ पे कह सकते हैं कि जो हमारा हाइड्रो जो हमारा हाइड्रोक्लोरिक एसिड है जो कि गैस्ट्रिक जूस में होता है वो फूड का जो ब्रेकडाउन है उसमें ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और ये हमारे बैक्टीरियाज को भी किल करते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में जो अगला क्वेश्चन है वो है हमारा give the function of the cerebellum. तो यहाँ पे हमें जो ब्रेन का पार्ट है जो कि सेरिबेलम है उसके कुछ फंक्शंस के बारे में सिंपली लिखना है। तो ये जो हमारा यहाँ पे होता है सेरिबेलम वो बेसिकली जो हमारी यहाँ पे होती है वॉकिंग की प्रोसेस है, पॉस्चर है, बैलेंस है, कोऑर्डिनेशन है, आई का मूवमेंट है और स्पीच है, इन सबको हमें कंट्रोल करते हुए सेरिबेलम देखने को प्राप्त होता है। तो इसके ये जो फंक्शन है उनको अच्छे से याद कर लीजिएगा। एक क्वेश्चन और है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है वो है हमारा draw a well labelled diagram of the neuron. तो जो न्यूरॉन है उसका एक सिंपल जो डायग्राम है वो आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है और उसके जितने भी पार्ट हैं उनको अच्छे से यहाँ पे लिखना है। तो अगर हम लोग सिंपली देखें तो ये जो ऊपर का पार्ट है ये हमारे न्यूरॉन की जो सेल बॉडी है वो कहलाता है, जिसमें हमें ये जो डेंड्राइट्स हैं वो देखने को मिलते हैं और इसके अंदर जो न्यूक्लियस है वो हमें सिंपली यहाँ पे देखने को मिलता है। ये इसका जो पोर्शन है, ये इसका जो एक्सॉन का पोर्शन है वो यहाँ पे कहलाता है, जिसके ऊपर हमें जो हमारा माइलिन शीथ है वो यहाँ पे देखने को मिलती है। और इसका ये जो एंड है ये बेसिकली टर्मिनल है वो या जो नर्व एंडिंग है उसके नाम से इसको इंडिकेट करते हैं और इसके थ्रू ये हमारे जो दूसरे Neurons हैं उससे हमें कनेक्ट होते हुए देखने को प्राप्त होता है। उसके बाद में अगर हम लोग अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ये हमारा डिफाइन द टाइडल वॉल्यूम, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में ये पूछा जाता है। तो अगर हम लोग टाइडल वॉल्यूम के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली जब हम लोग रेस्ट की कंडीशन में होते हैं तो कितना अमाउंट ऑफ एयर हमारे जो, जो हमारा लंग्स है उसके थ्रू हमें वहाँ पे मूव इन या मूव आउट होते हुए देखने को मिलती है एक रेस्पिरेटरी साइकिल में, वो बेसिकली वो अमाउंट हमारा यहाँ पे टाइडल वॉल्यूम कहलाता है। तो जब हम लोग सिंपली सांस लेते हैं तो कितना अमाउंट ऑफ एयर हम लोग सांस में अंदर लेते हैं या सांस के थ्रू एक साइकिल में बाहर निकालते हैं, वही वॉल्यूम हमारा यहाँ पे सिंपली टाइडल वॉल्यूम कहलाता है। और अगर हम लोग जो हेल्दी जो एडल्ट मेल हैं उनमें देखें तो टाइडल वॉल्यूम अप्रॉक्सीमेटली 500 ml के आसपास हमें देखने को मिलता है और जो हेल्दी फीमेल्स हैं उनका जो टाइडल वॉल्यूम 400 ml के आसपास हमें देखने को प्राप्त होता है। अब हम लोग यहाँ पे इसका जो हमारा अगला क्वेश्चन है जो कि अगेन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, draw a well label diagram of the kidney. तो आपको किडनी का एक सिंपल जो डायग्राम है वो यहाँ पे ड्रॉ करना है। तो ये हमारा जो किडनी है उसका एक जो सिंपल डायग्राम है वो यहाँ पे है। ये बेसिकली जो हमारा होता है यूरेटर, वो ये जो पोर्शन है वो इंडिकेट कर रहा है। ये हमारा सकते हैं हीलस का पोर्शन है वो यहाँ पे है। उसके बाद में ये जो हमारा इसकी आउटर ये जो पोर्शन है इसको हम लोग कॉर्टेक्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। ये हमारी जो होती है मेडुलरी रेज वो यहाँ पे होती हैं। इसकी जो आउटर वो कवरिंग है वो हमारा इसका जो कैप्सुलर स्पेस है वो यहाँ पे स्पेस पे कहलाता है। ये जो पोर्शन है इसको हम लोग कैलेक्स के नाम से इंडिकेट करते हैं और इसमें यहाँ पे इनके बीच में हमें जो एडिपोज टिश्यूज़ हैं वो सिंपली देखने को मिलते हैं। तो इसको आप लोग जो इसका डायग्राम है उसको एक दो बार अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप आसानी से इसको जल्दी से एग्जाम में ड्रॉ कर पाएंगे। उसके बाद हम लोग अब अपने अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा enlist the function of the saliva. तो हमें जो सलाइवा है जो कि हमारे माउथ में सिक्रीट होता है उसके क्या फंक्शन होते हैं उसके बारे में शॉर्ट में यहाँ पे लिखना है। तो इसका अगर जो पहला फंक्शन है उसको देखें तो बेसिकली सलाइवा हमारे माउथ को हमें क्लीन करते हुए देखने को मिलता है। हमारे माउथ में जब हमेशा सलाइवा का सिक्रीशन होता रहता है तो हमारा माउथ हमें उससे क्लीन होते हुए देखने को मिलता है। और अगर हमारा जो माउथ है उसमें फूड के थ्रू या एयर के थ्रू अगर जर्म्स वगैरह आ जाते हैं तो उनको भी डिस्ट्रॉय करने की टेंडेंसी क्षमता हमारे सलाइवा में होती है। उसके बाद में इसका जो अगला फंक्शन है कि ये जो हमारा फूड होता है उसको हमारा सलाइवा लुब्रिकेट करते हुए भी देखने को मिलता है, उसको गीला करते हुए भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है, जिससे कि उसकी जो सॉलोइंग की प्रोसेस है, निगलने की प्रोसेस है, वो हमें आसान होते हुए देखने को मिलती है। उसके बाद में अगर हम लोग देखें तो जो हमारा सलाइवा है उसमें एक हमारा एंजाइम जो कि सलाइवरी अमाइलेज हमें देखने को मिलता है और ये हमारे फूड के अंदर जो स्टार्च है उसको माल्टोज में या ग्लूकोज में हमें कन्वर्ट करते हुए देखने को मिलता है। और जब हमारा जो फूड है वो जब सलाइवा से प्रॉपरली मिलता है और हमारा जो, जो हमारी टंग है और टीथ है उसको जब उसका मॉस्टिकेशन होता है तो वो हमें बोलस में कन्वर्ट होते हुए देखने को मिलता है। ये जो बोलस है ये एक हमारा बॉल लाइक का जो मिक्सचर है फूड का वो यहाँ पे होता है, जिसमें हमारा जो सलाइवा है माउथ में हमें जो फूड है उससे मिलता है और एक बॉल लाइक का स्ट्रक्चर बोलस का हमें फॉर्मेशन होते हुए देखने को मिलता है, जिससे कि फूड की जो सॉलोइंग की प्रोसेस है वो हमें आसान होते हुए देखने को मिलती है। उसके बाद में अगर हम लोग इसका जो, अ, हमारा अगला फंक्शन है उसके बारे में बात करते हैं तो ये जो हमारा सलाइवा है ये बेसिकली हमारा जो यहाँ पे ओरल कैविटी है उसकी अंदर की जो लाइनिंग होती है उसको हमें मॉइस्टन भी करते हुए देखने को प्राप्त होता है। और ये हमारी जो होती है टंग, जो हमारी टंग है, जीभ है, उसकी सरफेस से हमें ये सिक्रीट होते हुए देखने को मिलता है। अब अगर हम लोग यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन है उस पे आते हैं तो ये क्वेश्चन है हमारा what do you mean by the synapse. ये भी काफ़ी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो हमारे जो Neurons होते हैं उनका जो, अ, उनके बीच में जो स्मॉल गैप है उसको ही हम लोग बेसिकली साइनेप्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। आसान तरीके से कह सकते हैं कि जब हमारे दो Neurons आपस में कनेक्ट होते हैं तो वो वहाँ पे एक दूसरे को टच नहीं करते हैं, उनके बीच में हमें एक स्मॉल गैप देखने को मिलता है और वो जो गैप है उसी को हम लोग साइनेप्स के नाम से यहाँ पे इंडिकेट करते हैं। और ये जो हमारा यहाँ पे है साइनेप्स, उसके थ्रू ही हमारा जो सिग्नल है वो हमारे एक न्यूरॉन से दूसरे न्यूरॉन में हमें ट्रांसफ़र होते हुए, पास होते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये जो हमारे Neurons होते हैं ये बेसिकली हमारा जो नर्वस सिस्टम है उसकी ऐसी सेल्स होती हैं जो कि यहाँ पे जो हमारा इंफॉर्मेशन है उसको ट्रांसमिट करते हुए देखने को मिलती हैं। ब्रेन और जो हमारे यहाँ पे सीएनएस के और पार्ट हैं और जो हमारे बॉडी के और ऑर्गन्स हैं उनके बीच में जो इंफॉर्मेशन है वो हमें न्यूरॉन सेल के द्वारा ट्रांसमिट होते हुए देखने को मिलती है। तो हम लोग सिंपली यहाँ पे इस, इस प्लेस पे कह सकते हैं कि हमारा जो एक न्यूरॉन है उसको दूसरे न्यूरॉन से कनेक्ट करने के लिए जो स्पेस फॉर्म होता है उसी को हम लोग साइनेप्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, sequentially enlist the different layer of meninges. तो जो हमारी यहाँ पे Meninges है जो कि हमारे ब्रेन की जो आउटर कवरिंग है वो होती है, उसके जो लेयर के नाम है उनको आपको सीक्वेंस से यहाँ पे लिखना है। तो अगर हम लोग सिंपली देखें तो बेसिकली हमारे जो Meninges होती हैं वो हमारे जो स्पेस पे ब्रेन है या स्पाइनल कॉर्ड है उसमें हमें तीन लेयर्स उसको कवर करते हुए देखने को मिलती हैं। ये तीन लेयर हमारी बेसिकली Meninges कहलाती हैं और ये हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को हमें प्रोटेक्ट करते हुए देखने को मिलती हैं। इसमें जो सबसे अंदर की लेयर होती है, सबसे जो यहाँ पे हमारी इनर लेयर है वो पिया मैटर कहलाती है, बीच की लेयर हमारा जो होता है एरेक्नॉइड मैटर वो यहाँ पे कहलाता है, और जो सबसे बाहर की लेयर होती है उसको हम लोग ड्यूरा मैटर के नाम से इंडिकेट करते हैं। तो सबसे अंदर की लेयर पिया मैटर है, बीच की लेयर हमारा जो होता है एरेक्नॉइड मैटर वो कहलाता है, और जो सबसे हमारी बाहर की लेयर है वो हमारा ड्यूरा मैटर यहाँ पे सिंपली होता है। और ये जो तीनों लेयर हैं इनको कलेक्टिवली हम लोग Meninges के नाम से इंडिकेट करते हैं और ये हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को हमें प्रोटेक्ट करते हुए देखने को मिलती हैं। अगला हमारा क्वेश्चन है discuss about the brush border enzyme. तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। तो अगर हम लोग सिंपली देखें तो हमारे जो ब्रश बॉर्डर एंजाइम हैं, हमारे कुछ एंजाइम हैं जिनको हम लोग ब्रश बॉर्डर एंजाइम बोलते हैं। ऐसा हम लोग इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि ये ऐसे सेल से प्रोड्यूस होती हैं जो कि हमारा इंटेस्टाइनल वॉल है उसकी जो हमारा इंटेरोसाइट सेल्स होती हैं उसके द्वारा हमें ये जो एंजाइम्स हैं वो प्रोड्यूस होते हुए देखने को मिलते हैं। और यहाँ पे हमारा इंटेस्टाइनल जो हमारी वॉल है या इसको हम लोग ब्रश बॉर्डर के नाम से भी इंडिकेट करते हैं, उसकी सेल्स के द्वारा ये प्रोड्यूस होती हैं, जिसके कारण कि हम लोग इसको ब्रश बॉर्डर एंजाइम के नाम से इंडिकेट करते हैं। और अगर हम लोग जो ब्रश बॉर्डर है उसको देखें तो ये एक हमारा ऐसा केमिकल बैरियर होता है जिसके थ्रू हमारा जब फूड पास होता है तभी वो एब्जॉर्ब होके हमारे ब्लड में हमें उसके अंदर के न्यूट्रिएंट जाते हुए देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि ये हमारा जो इंटेस्टाइनल जो वॉल है जो कि एक ब्रश बॉर्डर की तरह एक्ट करता है, उसकी जो हमारी इंटेरोसाइट सेल्स हैं उसके द्वारा ये एंजाइम प्रोड्यूस होते हैं। इसी के कारण हम लोग इसको ब्रश बॉर्डर एंजाइम्स के नाम से इंडिकेट करते हैं। अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, outline the process of the digestion. तो हमें जो डाइजेशन की प्रोसेस है उसको यहाँ पे सिंपली शॉर्ट में एक्सप्लेन करना है। तो अगर हम लोग अपना डाइजेस्टिव सिस्टम को देखें तो ये बेसिकली इसमें जब हमारा जो फूड है वो इंजेस्ट होता है, जब डाइजेस्टिव सिस्टम में फूड जब जाता है तो उसका वो फिर हमें वहाँ पे डाइजेस्ट होते हुए देखने को मिलता है। फूड का डाइजेशन वहाँ पे होता है, फिर उसके अंदर के जो न्यूट्रिएंट है उनका एब्जॉर्प्शन होता है, वो एब्जॉर्ब होके हमारे ब्लड में आते हैं और हमारे जो फूड है उसके ऐसे कंपोनेंट जो कि वहाँ पे होते हैं इनडाइजेस्टेबल होते हैं, वो डाइजेस्ट नहीं होते हैं, वो फिर हमारे बॉडी से हमें एक्सक्रीट भी होते हुए देखने को मिलते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे सिंपली कहें तो जो हमारा यहाँ पे डाइजेशन है वो बेसिकली इसमें हमें छः एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व देखने को मिलती हैं। पहली एक्टिविटी हमारा इंजेशन है। इंजेशन में हम लोग फूड को अपने जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उसमें माउथ के थ्रू इंट्रोड्यूस करते हैं। उसके बाद में मोर्टेलिटी है, जब हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है माउथ है और और जो पार्ट हैं उनमें जब मूवमेंट होता है तो उसको हम लोग जो हमारा मोर्टेलिटी है उसके नाम से इंडिकेट करते हैं, जिसके थ्रू हमारा जो फूड है वो बॉडी में हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में ऊपर से नीचे की ओर मूव करता है। उसके बाद में जो हमारा यहाँ पे तीसरा प्रोसेस है वो है मैकेनिकल डाइजेशन। इसमें हमारा जब जो हमारी मोर्टेलिटी की प्रोसेस होती है, मूवमेंट होता है, तो हमारा जो फूड है वो हमें यहाँ पे मैकेनिकली डाइजेस्ट होते हुए या छोटे-छोटे पार्ट में टूटते हुए देखने को मिलता है। उसके बाद में जो अगली प्रोसेस है वो है हमारा केमिकल डाइजेशन। इसमें हमारे बॉडी के जो अलग-अलग एंजाइम्स होते हैं और जो गैस्ट्रिक जूस है वो यहाँ पे जो हमारा फूड है उसको केमिकली हमें डाइजेस्ट करते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। उसके बाद में जो न्यूट्रिएंट उसमें है उनका फिर एब्जॉर्प्शन होता है और वो हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है उससे एब्जॉर्ब होके हमारे ब्लड में जाते हैं और हमारे ऐसे कंपोनेंट जो कि वहाँ पे इनडाइजेस्टेबल होते हैं उनका फिर हमारे बॉडी से जो डेफिकेशन है वो होता है। हमारा जो यहाँ पे एनस है उसके थ्रू वो हमारे बॉडी से बाहर निकलते हुए हमें देखने को मिलते हैं। तो ये बेसिकली हमारी छः एक्टिविटीज़ हैं, प्रोसेस हैं जो कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में हमें होते हुए देखने को मिलती हैं। अब हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पे हम लोग आ जाते हैं। ये क्वेश्चन है हमारा determine the net filtration pressure. तो हम लोग जो हमारा नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर है उसको किस तरीके से डिटरमाइन यहाँ पे कर सकते हैं। ये हमारा जो हमारा यूरिन की फॉर्मेशन की प्रोसेस है उसका एक यहाँ पे पैरामीटर होता है। तो अगर हम लोग नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर के बारे में बात करते हैं तो ये हमारा वो टोटल प्रेशर है जो कि हमारा जो फिल्ट्रेशन की प्रोसेस है उसको प्रमोट करने का काम करता है। मतलब कि हमारा जो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर जितना ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा यूरिन का फॉर्मेशन या ब्लड का फिल्ट्रेशन हमें होते हुए देखने को प्राप्त होगा। इसके अगर फार्मूले को देखें तो जो हमारा नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर है जो कि एनएफपी कहलाता है equal to G B H P minus C H P minus B C O P. तो अगर हम लोग जी बी एच पी को देखें तो जो हमारा जी बी एच पी है ये बेसिकली हमारा कहलाता है glomerular blood hydrostatic pressure G B H P कहलाता है और ये नॉर्मल कंडीशन में हमें 55 एम एम एच जी के आसपास देखने को मिलता है। और जो जी बी एच पी है वो हमारे नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर को प्रमोट करते हुए हमें देखने को मिलता है। उसके बाद में अगर हम लोग सी एच पी के बारे में बात करते हैं तो जो सी एच पी है ये बेसिकली हमारा जो कैप्सुलर हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर है वो होता है जो कि 15 एम एम एच जी के आसपास होता है। ये हमारा जो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर है उसको हमें अपोज करते हुए देखने को मिलता है, इसीलिए इसको हम लोगों ने माइनस साइन से इंडिकेट किया है। और जो तीसरा है बी सी ओ पी, ये हमारा यहाँ पे ब्लड जो हमारा कोलाइड ऑस्मोटिक प्रेशर है बी सी ओ पी वो यहाँ पे है जो कि 30 एम एम एच जी के आसपास हमें देखने को मिलता है। और ये भी हमारा जो नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर है उसको हमें अपोज करते हुए देखने को मिलता है, जिसके कारण ये भी हमारा माइनस में है। तो जो हमारा यहाँ पे जी बी एच पी वो कितना है, ये है हमारा फिफ्टी जो एम एम एच जी है। उसके बाद में सी एच पी को देखें तो ये हमारा यहाँ पे फिफ्टीन है, लेकिन ये हमारा माइनस में होगा क्योंकि ये फिल्ट्रेशन की प्रोसेस को अपोज करता है। उसके बाद में अगर हम लोग देखें तो जो हमारा बी सी ओ पी है वो थर्टी एम एम एच जी होता है, ये भी माइनस में होगा क्योंकि ये भी फिल्ट्रेशन की प्रोसेस को अपोज करता है। तो यहाँ पे इस प्लेस पे क्या हो जाएगा, जो फिफ्टीन और जो हमारा थर्टी है अगर इसको जोड़ दें तो ये माइनस फोर्टी फाइव हो जाएगा, और जब हम लोग इसको इस प्लेस पे फिफ्टी फाइव से घटाएंगे तो ये हमारा टेन एम एम एच जी हो जाएगा। तो जो हमारा नेट फिल्ट्रेशन प्रेशर है, एन एफ पी है, वो अप्रॉक्सीमेटली हमें टेन एम एम एच जी के आसपास देखने को मिलता है। अब अगर हम लोग अगले क्वेश्चन को देखें तो ये है हमारा write any two function of the thyroid gland. तो हमारा थायराइड ग्लैंड है उसके हमें कोई दो फंक्शन यहाँ पे लिखने हैं। तो इसमें अगर हम लोग सिंपली देखें तो जो हमारा थायराइड ग्लैंड है उ, उसके थ्रू बेसिकली जो हार्मोन मेनली सिक्रीट होता है वो हमारा थायरॉक्सिन हार्मोन यहाँ पे होता है, और ये जो थायरॉक्सिन हार्मोन है ये हमारे ब्लड स्ट्रीम में, ब्लड में हमें जाते हुए देखने को मिलता है। अगर इसके फंक्शन को देखें तो ये हमारा जो होती है मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस, उसमें काफ़ी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हार्ट और जो मसल का फंक्शन है उसमें ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ब्रेन के डेवलपमेंट में भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और हमारी जो बोन्स हैं उनको मेंटेन करने में ये काफ़ी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप इसमें से कोई भी दो फंक्शन जो आपको अच्छे से याद हो जाए उनको आप एग्जाम में यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद में जो अगला क्वेश्चन है वो है हमारा differentiate between the exocrine gland and endocrine gland. तो यहाँ पे हमें एक्सोक्राइन ग्लैंड और एंडोक्राइन ग्लैंड के बीच में क्या डिफरेंस है उसको यहाँ पे सिंपली लिखना है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो अगर हम लोग एक्सोक्राइन ग्लैंड के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली ये हमारे ऐसे ग्लैंड्स होते हैं जो कि अपने सिक्रीशन को डक्ट में हमें डालते हुए देखने को मिलते हैं। ये ऐसे ग्लैंड हैं जिनमें हमें डक्ट्स देखने को मिलती है, और ये जो इनका सिक्रीशन होता है उसको ये डिस्चार्ज हमारे बॉडी की जो सरफेस है या बॉडी के अंदर के जो ल्यूमेन है, खाली स्थान है, वहाँ पे हमें डिस्चार्ज करते हुए देखने को मिलते हैं। अगर इसके एग्जाम्पल को देखें तो जो हमारा सिबेसियस ग्लैंड है जो कि हमारे स्किन में होता है वो यहाँ पे एक एक्सोक्राइन ग्लैंड है। जो हमारा सलाइवरी ग्लैंड है जो कि हमारे बक्कल केविटी या माउथ में होता है वो भी एक्सोक्राइन ग्लैंड होता है। जो हमारे गैस्ट्रिक ग्लैंड है जो कि स्टमक की वॉल पे होते हैं वो भी हमारे यहाँ पे एक्सोक्राइन ग्लैंड होते हैं। अगर हम लोग इंडोक्राइन ग्लैंड के बारे में बात करते हैं तो ये बेसिकली हमारे डक्टलेस ग्लैंड होते हैं। ये अपने अंदर का जो सिक्रीशन है उसको किसी डक्ट में हमें डिस्चार्ज करते हुए देखने को प्राप्त नहीं होते हैं। ये जो सेल्स हैं जो कि इन सिक्रीशन को प्रोड्यूस करती हैं, उसी के बाहर के इंटरस्टिशियल फ्लूइड में उसको सिक्रीट करते हैं और वहाँ से वो मूव होके हमारे ब्लड स्ट्रीम में हमें जाते हुए देखने को प्राप्त होता है। इसीलिए इसको हम लोग डक्टलेस ग्लैंड के नाम से भी इंडिकेट करते हैं। ये अपना जो सिक्रीशन है उसको हमारे ब्लड स्ट्रीम में डिस्चार्ज करते हुए देखने को मिलती हैं। अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो अधिकतर जो हमारे हार्मोन सिक्रीट होते हैं उनको हम वो हमारे एक्सोक्राइन जो इंडोक्राइन ग्लैंड है उसके द्वारा सिक्रीट होते हैं। अब अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं इसके एग्जाम्पल के, तो जो हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड है, जो थायराइड ग्लैंड है, एड्रिनल ग्लैंड है, ये सब हमारे यहाँ पे जो इंडोक्राइन ग्लैंड है उसके यहाँ पे एग्जाम्पल है। अब हम लोग अपना जो अंतिम क्वेश्चन है और पच्चीसवां क्वेश्चन है उस पर आ जाते हैं। तो अगर हम लोग अंतिम क्वेश्चन को देखें तो ये है हमारा explain importance of the pineal gland. तो यहाँ पे हमें जो पीनियल ग्लैंड है उसके इम्पोर्टेंस को यहाँ पे लिखना है। तो एक चीज़ मैं आप लोगों को और कह दूँ कि हमारे यहाँ पे जितने भी इंडोक्राइन ग्लैंड आपके सिलेबस में दिए गए हैं उन सारे ग्लैंड के आप अप्रॉक्सीमेटली तीन से चार फंक्शन अच्छे से तैयार कर लीजिएगा। एक ना एक ग्लैंड के फंक्शन पे क्वेश्चन अधिकतर पूछा जाता है। तो अगर हम लोग पीनियल ग्लैंड को देखें तो ये एक हमारा ऐसा इंडोक्राइन ग्लैंड है जो कि एक हार्मोन जो कि मेलाटोनिन कहलाता है उसको हमें सिक्रीट करते हुए यहाँ पे देखने को मिलता है। और ये जो हमारा मेलाटोनिन है वो बेसिकली हमारी जो होती है सिरकैडियन साइकिल है उसको हमें कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्प करता है। हमारी स्लीप और जो हमारा वेकफुलनेस है उसकी जो हमारी साइकिल है उसको ये यहाँ पे कंट्रोल करने में काफ़ी एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। या सिंपली कहें तो ये हमारे बॉडी क्लॉक को रेगुलेट करते हुए हमें देखने को प्राप्त होता है। और इसका एक फंक्शन और है कि ये जो मेलाटोनिन है ये एक काफ़ी पोटेंट एंटीऑक्सीडेंट भी होता है जो कि हमारे जो फ्री रेडिकल हैं, ऑक्सीजन के फ्री रेडिकल हैं, उससे हमारे बॉडी को हमें प्रोटेक्ट करते हुए भी देखने को प्राप्त होता है। तो ये जो हमारा यहाँ पे है कह सकते हैं पीनियल ग्लैंड है उसके द्वारा कौन सा हार्मोन सिक्रीट होता है तो मेलाटोनिन, और ये हमारा जो सिरकैडियन साइकिल है उसको कंट्रोल करने में हेल्प करता है और ये एक एंटीऑक्सीडेंट की तरह भी एक्ट करता है। तो I think so ये जो हमारे 25 क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गए होंगे, इनके आंसर्स भी आप लोगों को क्लियर हो गए होंगे। आप चाहें तो इसके आंसर अपने हिसाब से भी जो है जो अलग-अलग बुक्स हैं या नोट्स वगैरह हैं वहाँ से आप अच्छे से इसको लिख सकते हैं। जो मैटर है, कंटेंट है, अगर उसको थोड़ा बढ़ाना या घटाना चाहते हैं तो उसको भी आप अपने हिसाब से इस प्लेस पे आप लोग कर सकते हैं। जब आप एक चीज़ और है कि ये जो 25 क्वेश्चन है वो इम्पॉर्टेंट है, लेकिन और भी हमारे जो क्वेश्चंस हैं वो पूछे जा सकते हैं। दो नंबर में कौन सा क्वेश्चन जो एग्ज़ामिनर पेपर में डाल दे, कोई कुछ इसके बारे में जो है कह नहीं सकता। तो जो आपका पूरा सिलेबस है उसको अच्छे से तैयार करके जाएं, तो जब उसको अच्छे से तैयार कर लेंगे तो जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उसके सारे के सारे आंसर आपको अच्छे से याद रहेंगे। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। इसका जो पीडीएफ लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में आज जो है शाम तक इस पर अपडेट हो जाएगा, तो वहाँ से आप पीडीएफ को भी डाउनलोड अपने पास कर सकते हैं और इसके आंसर अच्छे से लिख सकते हैं। Thank you.